है कि है को यह रिए को कैसे हो आप लों और यह होग आप लोग बढ़ियां कर रहे हैं और किसी भी लक्टर あड करने में अपको छोटाइली सिर्ट है धूरी ला रहे है बस आप लोग प्रक्टिस करिए लेप्टस को रिवाइज दो से तीन बार देखिए आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आएगा को सिन आंसर जो भी बीच में आते उनको जरूर आप लोग करिए देखिए चैप्टर भी जो हम चैप्टर में फोर्टीन है यह कंसेप्ट ज्यादा कोई इसमें डेप्ट नहीं है फिर भी आप चैप्टर को कम्प्लीट करिए जो हर चैप्टर की अपने इंप्रेंस से होती को हमारी बुक में दिया गया तो हमारे इन इंप्रेंट तो है यह तो आप लोग क्लास 10 के अप्वरिंग किसी भी चैप्टर को हलके में न होगा हमने बायो मास जैव मात्रा जैव उपजा के रूप में पढ़ा था और उनके बारे में काफी डिटेल से हमने जाना था क्या होते ही सब चीजे आज हम एक नई इनर्जी के बारे में जाने को कि हम लोग इंप्रूमेंट कर रहे हैं अपने जो भी ट्रेंस सोर्सेज है उनके किस तरीके से इंप्रूमेंट करें आके हमें एनर्जी ज्यादा से ज्यादा मात्रा में उप्टेंट हो तो उन्हीं सब चीजों के बारे में जिक्र करेंगे बच्छों तो आज का टॉपिक है विंड नर्जी जो कि आपका पेस नमर इंग्लिस मीडियम 247 पर है बच् अखिरकार होता क्या है यह सुन चुके हम कई बार इसको देख भी चुके हैंगे हम लोगों ने ऐसी डाइग्राम आपको पिच्छर में जो दिख रहा है लेकिन पढ़ना तो ज़रूरी है समझना मुझारी कैसे यूजी में आता है समझे वी सा इन क्लास नाइन्थ हाव अन ने यह देखा कि किस प्रकार से शुर्य के विकिर्णों द्वारा उखंड और जलासें के समान तब थोने कारण वायो की उत्रपन होती है और पवनों का प्रवाव होता है यहीटिंग एफेक्ट अनिवन हीटिंग एफेक्ट के कारण नहीं कहीं पर सुर्य का किरन जादा प प्रवाव होता है ते कानिटिक अनरजी ऑफ दा विंड जाद गार्यों को करने में किया जा सकता है जो हवाओं की उडजा है जो विंड एनरजी है इसका प्योग कोई काम करने में भी हम कर सकते हैं पवन उडजा काप्योग सतापदियों से पवन चक्यों दौरा यांति कार करने में होता रहा है पवन चक्यों में विंड मिल्स में जो हमारे मेकनिकल वर्क्स है इसको हम कर रहे हैं उदारन के लिए आगे समझेगा बच्छों एग एक्जामपल के थूँ फर एक्जामपल in a water lifting pump the rotary motion of windmill is utilized to lift water from a a whale today, wind energy is also used to generate electricity, a windmill essentially consists of a structure similar to a लार्ज एलेक्टिट फैन दाट इज इरिटेट एक्टेट एट सम हाइट और राइस सपोर्ट फिगर 14.5 फिर आगे क्या उदारन के लिए किसी पवन्चक्की दुआरा प्रचलित प्रचालित प्रचलित जल पंप यानी पानी को उपर उठाने वाला जो पंप होता है में पक्रूब आजकल प्रचाय उप्योग विट्व तपन करने में करते हैं आज हम बुस्ली उत्पन करने में करते हैं बच्छों वस्तुता किसी ऐसे बिशाल के समान होती है जिसके द्रिर आधार पर कुछ उचाई पर खड़ा कर दिया जाए जिसके डैगाम में दिखा गया एक बड़ा से टावर होता है और यूपर यूपर पंखड़ी लगा दी जाती है बच्छों समझें तो जनरेट अलेक्रिशिटी दे रोटरी मोशन अब दे विंड मील इज यूज तो तर्ण दे टर्वाइन अब दे अलेक्रिक जनरेटर अब आउट्पूट अफिस सिंगनल विंड मील इज टुटिए इस्मॉल एंड कैंनोट बी यूज फूर कमर्शियल परपाज से पवनचक्च की घुनदंगती कॉपयोग विद्धु त उतपन करने के लिए विद्धु जनित्र के अब है यह मैंने बोला ना तर्वाइन घुमा ना सोर्सेज कोई सा भी हो चाया पानी से गुमाओ चायब वेपर से गुमाओ चाहिए विंड से गुमाओ हवार से गुमाओ टरवाइन गुमेगा तो इलेक्रिशिटी जनरेट बच्चों हो जाएगी किसी एकल पवंचक्की कि निर्गत बिद्दूत बहुत कम होती है जिसका वैपारी को प्रिक संभव नहीं है अतक किसी विसाल सब एक पवंचक्की एक लगा लिए तो आपने सब्सक्राइब बना लेंगा नहीं बहुत सारी पवंचक्किया हमें लगानी पड़ेगी अतक किसी विसाल सब्सक्राइब करने के लिए किसी उर्जा फॉर्म की सभी पवंचक्क्यों प्रसपस यूगमिंद किया जाता है जिससे फल्सरूप नेट उ दोर अबित रूजाओं के योग के बराबर होती है ठीक है तो कमर्शल रूप से भी इसका हम लोग यूज लेते हैं एक आपको छोटा सी इंफरमेशन दिया गया बच्चों उसको जानते हैं बॉक्स में दूआओं डैनमार्क को पवनों का देश का जाता अंडलाइं करेग जर्मनी भी इस चेतर में अगर्णी है भारत पावन उर्जा में विदुत पारंग करने वाले देशों में पाचमें स्तान पंडलाइन कर एगा इंडिया का कौना सा रहेंकी है फिप्त पाँछमन मर्पे इंडिया पावन चक्की की दारह उट्वान उत्भन करने में आता हैं फिर आगे बच्चों ये भी अंडलाइन करीगा इस एस्टिमेट देट नेरली 45,000 मेगावाट फिलेक्रिकल पावर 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 इस इंडिया विंड पोटेंचिल इज फुली एक्स्पूटिटेड लार्ज विंड अनर्जी फॉर्म हैज में स्टिवाइज नियर कंग्या कुमारी एंट अमिलाडू एंड जन्रेट प्रोड्य प्रोड्यूस करते हैं इस बाद बताएं इस अपके घर के बगल में लगा नहीं कोस्टल एडिया जोते हैं समूध था इनको इस्टिवलाइज किया जाता है संझेए हर जगा नहीं कर सकते इसको हम लोग चलो बच्चों और भी कुछ इंफर्मिशन जानते हैं नेक्स पेज़ पाईएगा विन्ड एनर्जी इस एन एन्मार्मेंट फ्रेंडली एन इशिशेल सोर्सेज ऑफ रिनुवल एनर्जी अंडर्लाइन करेगा पाईवन उजा एक नवी करने उजा सोत है जो कि परियावरल हीते सी अम दक्च चत्रोती भी है इसके द्वारा विदूत उत्पादन के लिए बारबार धन खंट करने के आविसकतर नहीं है कि आपने बार-बार इसके लिए धन कच करो नहीं पंतु पवन उर्जा को प्योग की बहुत साइज सीमाएं भी है लिमिटेशन भी है बार-बार आपको पैसे लगाने नहीं पड़ेगा लेकिन कुछ लिमिटेशन है क्या है उसको जानते हैं फिर्स लिए विंडेशी फॉर्म्स कें बिस्टराइज ओनली एक दोज प्लेश विंड ब्लो और ग्रेटर पार्ट फियर लोग पैली कंडिशन में कि पवन उर्जा फॉर्म केवल उनी छेत्रों में इस्थापित किया जाता है जहां वर्स के अधिकान दिरों में तिब्र पवन चलती है वहीं पर सक्सेज ही है ऐसे नहीं आपने अपनी जगह घर के आसपास लगा लिया वाइन चल रही होँआ पर आज दुम पैसा आपका तब विंड इसको की विंड अनर्जी नाम उसका विंड अनर्जी आए तब वाइन पैस स्पीड वो शुट भी और दें 50 किलो में पर हावन मेंटें अपने प्र एक और तर्वाइन की आपशक चाल को बनाये रखने के लिए पवन की चाल भी 15 किलो मेंटर पर गंटे साथी ह लाइक इस्टोरेश सेल्स तो टेकर अरफ इनर्जी निर्स दूरिंगे पिर देर जिनों विंड देखिए उसके अलावा इसके साथ ही संचायक सेलों जैसे कोई पूर्थी का सुद्दा भी होनी चाहिए जिसका उप्योग और जाकि आवसका पूर्थी के लिए उस समीं क्य इस्टेबलाइश्ट ओफिंड एनर्जी फॉर्म्स रिक्वाइब लाज एडिया ओफ लेंड फॉर्थी कितनी जमीन चाहिए उर्जा फॉर्म स्थापित करने के लिए एक बिसाल भुकंड के आविशकता पड़ते हैं जमीन के आविशकता पड़ती है वन मेगावाट के जंत्र के लिए के पॉन फार्म के लिए लग बड़ दो हेक्टियर भूमी चाहिए आपको देखो कितनी जमीन चाहिए इनिशियल कोस्ट आप मात्र वन मेगावाट के बाद चल्दी यहां पर अदिशियल कोस्ट प्रिश्ट प्रिश्ट फॉर्म इंच्व इस चुट थाइं इनका यानि पभण उड़त आपकर ने तिक लागत होती है आदंबिक लागत होती है इनिशियल पैसा लगता बहुत साथ लगता है इसके अधर पवंचक्यों के दर आधार तो बेस उसकाम खड़ा कर रहे हैं जो तावर की तरह है और जो पंकडियां है क्वाइमनल में खुला होने के कारण अंधर चक्रवाज साइक्लों धूप आदिक कारण प्राक्रत ठपेड़ों को सेहन करता है हुआ है पंगड़ी लगी हुई रहती है वर्सात आ रहा है कई सारी प्राक्रति घटना होती है इसके लिए उच्छ रखरका को टूट जाए पंगड़ी इसके लिए हाई मेंटेनेंस की हमें जोद पढ़ती है तो लागत इसको बारबार देख रेक जादा करना पड़ता है ठीक है लेकिन जहां पर हवाय चलती है आई मेंटेनस बहुत महेंगा पड़ता है इस तरह के से बच्छों जो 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 कुशन सब्सक्राइब करिए का लंड करिए बोर्ड के अच्छी प्रिप्रेशन करिए ताक आप साइंस सब्जेक्ट में बिज्ञान विसे में आप अच्छे न